अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग? आप लोगों का लुबना के किचन में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ Mughlai chicken. तो देखिए, हमने एक किलो चिकन ले ली है। उसको मैंने अच्छी तरह वॉश करके उसको थोड़ा सा छुरी से कट के निशान लगा दिए हैं। अब मैंने लिया है एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, एक चम्मच हरी मिर्ची का पेस्ट, नींबू है एक आधा और धनिया पाउडर है एक चम्मच, गरम मस, ये है चिकन मसाला पाउडर एक चम्मच, नमक है आप अपने हिसाब से, हल्दी आधा चम्मच, गरम मसाला एक चम्मच और दो चम्मच लाल मिर्ची पेस्ट। ये एक कटोरी दही है और ये दो टमाटर पिसे हुए हैं। आइए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने नींबू डाल लिया है और चिकन में और फिर इसे मिक्स कर लिया है हाथ से। अब मैंने इसमें सूखे मसाले डाले, हल्दी, मिर्ची, धनिया सारे, और ये दही भी हमने इसी में डाल ली है और ये टमाटो प्यूरी भी मैंने इसी में डाल लिया है और सबको अच्छी तरह मिक्स कर दूँगी। अच्छी तरीके से मिक्स करिए ताकि ये यकजान हो जाए। अब इसे मुझे तीन चार घंटों के लिए रख देना है। आज चार घंटे हो गए हैं। ये मैंने कोयला गरम किया है अच्छी तरीके से, एकदम खौला लिया था, लाल कर लिया था। अब मैंने रोटी का एक पीस रखकर कोयला इस पे चिकन पे लग डाल के और फिर इस पे तेल डाल के मैंने ढक्कन से ढक दिया। आप चाहो तो किसी कपड़े से भी इसको अच्छी तरह सील पैक कर दीजिए ताकि स्मोकी फ्लेवर आ जाए। अच्छा जी, ये मैंने दो प्याज ले लिए पिसी हुई छोटी, और ये गरम मसाले हैं मेरे पास, जो आपके पास अवेलेबल हो वो लीजिए। अब ये मैंने काजू और वॉलनट और किशमिश का पेस्ट लिया है, दो बड़े चम्मच हैं ये। अब मैं सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले मैंने तेल गरम किया, उसमें गरम मसाला डाला और फिर मैंने इसमें डाली प्याज। ये बहुत ही इजी बनती है चिकन और बहुत टेस्टी रहती है। आप इसे मेरे तरीके से बनाइए, इंशाल्लाह आपको भी पसंद आएगी। अब ये हमें प्याज को नरम करना है, तो थोड़ा सा इसमें हल्का सा कलर आ जाए प्याज में तो हम डालेंगे हमारा ये पिसा हुआ पेस्ट, काजू, वॉलनट और किशमिश का पेस्ट है। अच्छी तरह साफ़ करके डालिए।
फिर हमें इसे घुमाना है अच्छे से चलाकर। सारा मैं डाल दूँगी, फिर इसको भी अच्छी तरीके से कटोरी को धोकर भी मैंने डाल दिया है। अब मैं इसे थोड़ी देर भून लूँगी ताकि उसका कच्चापन निकल जाए। अब मैं डालूँगी हमारा ये चिकन। इसमें से कोयला मैंने निकाल दिया है। अब ये मैंने की चिकन डाली अपनी प्याज के पेस्ट में। फिर इसे मुझे अच्छी तरीके से चलाना है जब तक ये अच्छा सा इसको सब चीज़ें मिक्स हो जाएं, इतना मुझे चलाऊंगी। आप इसे त्योहारों पे बनाइए, अपने मेहमानों के सामने बनाइए। ये देखिए मैंने इसको धोकर भी थोड़ा सा पानी डाल दिया। ज़्यादा पानी मत डालिए क्योंकि दही और टमाटर भी अपना पानी छोड़ेंगे, फिर बहुत पानी हो जाएगा। तो थोड़ा सा ही पानी डालिए और इसे पंद्रह मिनट तेज़ आंच पर और बीस मिनट स्लो आंच पे पकने के लिए छोड़ दीजिए। अब ये देखिए मेरा चिकन तैयार है। ये देखिए तेल भी सेपरेट हो गया है और दानेदार मसाला भी हो गया है। माशाल्लाह से आप भी मेरे तरीके से बनाइए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दावतों में बनाइए। इसे तंदूरी रोटी, नान, कुलचे जिससे भी आपको दिल करे खाइए, इंशाल्लाह आपको भी पसंद आएगा। और फिर इस पे हरा धनिया डाल के इसे पेश कीजिए। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए मेरी डिश को और देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।